गुड इवनिंग गाइज, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे चिकित्सा विभाग राजस्थान के निदेशक ने आज 4 सितंबर 2024 को दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं और बताया है कि जल्द ही राजस्थान में UTB पर संविदा पर और SRS से जो है भर्तियां आने वाली है, जिसमें आपके काफ़ी सारे चिकित्सा विभाग और पैरामेडिकल और नर्सिंग के जो है आपके पद रहने वाले हैं। इसके अंदर MBBS doctors के पद रहेंगे, तो यहाँ पर नर्सिंग स्टाफ के भी आपके पद रहने वाले हैं, लैब टेक्नीशियन के भी पद यहाँ पर आपके रहेंगे, रेडियोग्राफर के भी यहाँ पर आपके पद रहने वाले हैं और कंप्यूटर ऑपरेटर और अन्य पद भी यहाँ पर आपके रहेंगे। सबसे अच्छी बात दोस्तों आपको बताऊँ, UTB भर्तियाँ urgent temporary basis full form होती है, काफ़ी अच्छी सैलरी इसके अंदर आपकी मिलती है राजस्थान में। इसमें जो आपका सिलेक्शन होगा वो संविदा SRS RMRS के माध्यम से भी यहाँ पर आपका जो यहाँ पर सिलेक्शन लिया जाएगा, यानी इंटरव्यू भी यहाँ पर लिया जा सकता है या फिर डायरेक्ट आपकी मेरिट के माध्यम से भी चयन किया जा सकता है। अब चयन कौन करेगा, क्या कुछ नियम है, क्या कुछ शर्तें हैं, किस तरह से आपको इसमें तैयारी करनी पड़ेगी, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको तैयार करने पड़ेंगे और कहाँ कहाँ आपको जानकारी इसके बारे में मिलेगी, उसके बारे में आगे बात कर लेते हैं। सबसे पहले खबर देखिए, चिकित्सा संस्थानों में UTB पर लिए जाएंगे चिकित्सा कार्मिक। इसके अलावा कौन कौन, nursing staff, lab technician, radiographer, computer operator और अन्य कार्मिक। निदेशक जन स्वास्थ्य डॉक्टर रवि प्रकाश माथुर ने यहाँ पर आपके आदेश जारी कर दिए हैं। इसमें शर्तों के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि आप सोच रहे होंगे कि आपको यदि वैकेंसियाँ आती है राजस्थान में UTB की तो आपको कहाँ मिलेगी, तो आपको हमारे salish nursing academy के चैनल पर मिलेगी। ये जो ब्लैक कलर का बटन दिखाई दे रहा है या लाल कलर का, इसको दबाइए और वाइट कर लेना और ऑल के आइकन पे यहाँ पर आपको प्रेस कर लेना है। साथ ही में इसका PDF आपको चाहिए वैकेंसियों का तो आपको हमारा WhatsApp ग्रुप, WhatsApp चैनल है, साथ ही में हमारा TELEGRAM चैनल है, इसको ज्वाइन कर लेना। दोनों के लिंक, सभी लिंक आपको हमारे वीडियो के नीचे मिल जाएंगे, ठीक है। तब इसमें बात करते हैं आगे अपन, आपके सबसे पहले बात करते हैं पदों के बारे में। पद कौन कौन से रहेंगे आपके यहाँ पर, चिकित्सक यानी चिकित्सा के लिए आपके यहाँ पर MBBS के पद रहने वाले हैं, nursing staff, GNM, BSc nursing, post BSc nursing और ANM के यहाँ पर आपके पद रह सकते हैं। लैब टेक्नीशियन में आपके DMLT और BMLT जिन लोगों ने डिप्लोमा डिग्री कर रखा है उनके पद रहने वाले हैं। रेडियोग्राफर के पास, रेडियोग्राफर पद जो है उसके लिए रेडियोग्राफर का आपके पास डिप्लोमा होना जरूरी है। कंप्यूटर ऑपरेटर और अन्य कार्मिक के चयन के यहाँ पर निर्देश दिए हैं। UTB संविदा और SRS के माध्यम से चयन की प्रक्रिया पूरी करने के निर्देश दिए हैं। साथ ही कहा, यदि नियमों के बाहर जाकर किसी कार्मिक का चयन हुआ तो संबंधित नियंत्रण अधिकारी के खिलाफ यहाँ पर भी कार्रवाई हो सकती है। यानी वही फर्जीवाड़ा किया यदि इस भर्ती के अंदर UTB जो भर्तियाँ निकलने वाली है उसमें यदि फर्जीवाड़ा मिला इनको तो यहाँ पर कार्रवाई भी की जाएगी, आवश्यक कार्रवाई जो भी चीज़ होती है। फर्स्ट इंडिया न्यूज़ की भी आप खबर देख लीजिए, आपके सामने सभी कुछ चीज़ें हैं। अब देखिए, सबसे मेन बात दोस्तों इसमें यह है कि आपकी जो ये वैकेंसी आएगी UTB की, इसमें आपको क्वालिफिकेशन चाहिए होगी। अब क्वालिफिकेशन के लिए आप देखिए आपके पास कौन सी क्वालिफिकेशन है, सबसे पहले वो डिपेंड करेगा। मान लो आप डॉक्टर्स हो, MBBS हो, तो आप चिकित्सक की पोस्ट पर लग सकते हो। आपके पास GNM है, BSc nursing है, पोस्ट BSc nursing है या ANM है, तो आप यहाँ पर नर्सिंग स्टाफ की पोस्ट पे लग सकते हो। इसके अलावा लैब टेक्नीशियन में देखिए, लैब टेक्नीशियन के लिए DMLT हो डिप्लोमा या BMLT हो डिग्री, तो आप लैब टेक्नीशियन की पोस्ट पे लग सकते हो। रेडियोग्राफर पद है, रेडियोग्राफर का डिप्लोमा चाहिए और कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए आपको जो कंप्यूटर के लिए जो आपका डिप्लोमा आता है वो आपको चाहिए होता है, टेली या फिर अन्य जिसमें आपकी टाइपिंग अच्छी हो, ठीक है। इसमें देखिए, इसमें आपके निर्देश ये होते हैं, UTB की जो भर्ती आती है इसमें आपको एक फ़िक्स रिम्यूनरेशन और एक फ़िक्स आपको टाइमिंग दिया जाता है कि या तो परमानेंट स्टाफ के आने तक या फिर नियमित जो आपका कार्यकाल होता है वित्तीय वर्ष यानी अगले साल के मार्च 31 मार्च तक की आपके यहाँ पर ड्यूटी रह सकती है। लेकिन सबसे बड़ी बात तो यह है कि राजस्थान में अभी काफ़ी सारी वैकेंसियाँ चल रही है, पेंडिंग में है या यूँ कहें रनिंग में है। शीफू की भर्ती परमानेंट वाली जो आपकी चल रही है वो भी आपकी अभी रनिंग में है, ठीक है। शीफू की भर्ती, आपकी NHM की भर्ती चल रही है जिसके अंदर आपके ANM के और GNM के दोनों तरह के पद है, तो ये भर्तियाँ चल रही है। अब ये इतने सारे पद अभी चल रहे हैं, CHO की भर्तियाँ भी अभी यहाँ पर वेरिफिकेशन होना बाकी है। तो ये काफ़ी कन्फ्यूजन वाला मामला है कि UTB की भर्तियाँ इन्होंने जारी करने के लिए दिशा निर्देश क्यों दिए। देखिए, एक कारण ये हो सकता है कि राजस्थान में काफ़ी सारे मेडिकल कॉलेज, काफ़ी सारे हॉस्पिटल, CSC PSC का यहाँ पर नवीनीकरण हुआ है, कई सारे मेडिकल कॉलेज खुले हैं, तो उनमें हो सकता हो यहाँ पर ज़रूरत पड़ रही हो। इसके अलावा जिला अस्पताल है, उसमें भी काफ़ी सारी पोस्टें आपकी खाली है, तो वहाँ पर हो सकता हो कि आपको अर्जेंट टेम्प्रेरी बेसिस पर लगा दिया जाए। और यदि आप अर्जेंट टेम्प्रेरी बेसिस पर लगते हो तो मैं बता दूँ इसमें आपको सैलरी आपकी काफ़ी अच्छी रहने वाली है। नर्सिंग स्टाफ की यहाँ पर लगभग 35,000 37,000 I think salary रहेगी। डॉक्टर्स की भी काफ़ी अच्छी है, लैब टेक्नीशियन की भी लगभग 25 से 30 हज़ार के बीच में रहने वाली है। रेडियोग्राफर की भी यहाँ पर लगभग 20 से 25 हज़ार के बीच में आपकी सैलरी रहेगी। हालांकि मैं बता दूं आपको जानकारी के लिए कि हमारे पास एक लेटर भेजा हुआ है, आप ही में से कोई सब्सक्राइबर से 2-3 सब्सक्राइबर की UTB पर जो सैलरी के दिशा निर्देश है, जो सैलरी मिलती है उस पर एक वीडियो बनाई है, तो वो मैं वीडियो ले आऊँगा। या यदि आपको UTB की जो सैलरी है उन सभी के बारे में जानकारी चाहिए डिटेल में तो आप वीडियो में कमेंट करना। आपका कोई विचार हो तो उसको भी बताइए, आपके कोई सवाल हो UTB भर्ती के लिए तो वो भी आप कमेंट करिए, ताकि हम हर एक कमेंट का रिप्लाई आपको यहाँ पर दे सकें। अब सबसे बड़ी बात यह है कि ये वैकेंसी आती है UTB की तो किस तरह आएगी। देखिए, इसमें आपको जो वैकेंसी देखने को मिलेगी वो आपको जो है चिकित्सा विभाग की जो वेबसाइट होती है वहाँ से आपको मिल जाएगी। इसके अलावा आपको जो न्यूज़पेपर होते हैं वहाँ से कटिंग में आपको मिल जाएगी। हालाँकि हम सभी कटिंग पर जानकारी रखते हैं, आपको तो सिर्फ हमारा टेलीग्राम और WhatsApp ग्रुप ज्वाइन करना है और यूट्यूब के माध्यम से हम आपको अपडेट दे देंगे। तो यूट्यूब पर आप अपना जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन दबा के रखना, ठीक है। तो जैसे ही UTB की कोई भर्ती आती है किसी भी ज़िले से तो सबसे पहले आपको यहाँ पर अपडेट मिल जाएगी, उसमें जो भी नियम होते हैं वो आपको बता दिए जाएंगे। एज लिमिट क्या रहेगी, तो इस एक बड़ा सवाल होता है। 18 से लगभग मान के चलिए 40 साल की एक नॉर्मल एज लिमिट होती है जिसमें आपको छूट मिल जाती है, क्योंकि UTB की भर्तियाँ होती है वो चिकित्सा नियम के अंतर्गत आती है, जो कि आपके 1965 नियम के अंतर्गत होते हैं। सैलरी मैंने बता दी, इसमें आपको एज मैंने आपको बता दी। नियम और शर्तें अन्य जो वैकेंसियाँ होती है उससे भिन्न होती है, लेकिन जो परमानेंट भर्तियाँ होती है राजस्थान में उसके से सिमिलर इसको आप मान सकते हो UTB भर्तियों को, ठीक है। क्योंकि इसमें भी जो शर्तें लागू होती है वो 1965 चिकित्सा नियम अधिनियम के तहत ही जो है नियम लागू होते हैं, और वही जो नियम होते हैं वो शिफू या फिर मान के चलिए संविदा जो भर्ती होती है उनमें जो नियम लागू होते हैं उसके अकॉर्डिंग सिमिलर यहाँ पे आपके नियम रहते हैं। तो ये जानकारी थी UTB urgent temporary basis पर की वैकेंसी की जानकारी के बारे में। यहाँ पर निदेशक जो है जन स्वास्थ्य डॉक्टर रवि प्रकाश माथुर ने आदेश जारी कर दिए हैं। हो सकता हो 1-2 महीने के अंदर, अभी क्या चल रहा है सितंबर, तो अक्टूबर नवंबर तक आपको यहाँ पर वैकेंसियाँ देखने को मिल सकती है। जैसे ही परमानेंट जो स्टाफ है उनको फाइनल उनकी ज्वाइनिंग मिल जाएगी कंप्लीट रूप से, तो यहाँ पर आपको अर्जेंट टेम्प्रेरी बेसिस पर वैकेंसी देखने को मिलेगी। इसमें आपको यहाँ पर बोनस मिलेगा, एक साल का आपको यहाँ पर 10% मिलेगा, एक साल का 10%, 2 साल का 20% और 3 साल का 30%, ठीक है। तो बोनस लीजिए, वैकेंसी पे काम कीजिए, अच्छी सैलरी है। काफ़ी सारे लोगों को यदि जॉब मिलती है UTB के माध्यम से भी, तो दो दो फ़ायदे उनको मिलेंगे। एक तो उनको सैलरी मिल रही है, दूसरा उनको बोनस मिल रहा है, और वो बोनस उनको फ्यूचर में परमानेंट कर देगा, क्योंकि वैकेंसी आएगी 100% आएगी बोनस पे, और क्यों नहीं आनी चाहिए बोनस पे वैकेंसी आनी चाहिए मेरे हिसाब से दोस्तों, इसलिए क्योंकि आप UTB पे भी वैकेंसियाँ निकाल रहे हो, आप संविदा पे भी वैकेंसियाँ निकाल रहे हो, ठीक है। आप RMRS पे, SMRS पे और 108 की वैकेंसी निकालते हो, जिनमें अल्प वेतन में नर्सिंग स्टाफ को या पैरामेडिकल के स्टाफ को या कोई भी चिकित्सक को, मेडिकल का जो स्टूडेंट होता है वो कार्य करता है काफ़ी सालों तक, 3 साल तक, 5 साल तक, 10 साल तक, तो उनको हक है यहाँ पर कि वो परमानेंट होए, उनको बोनस देती है गवर्नमेंट। काफ़ी अच्छा नियम बना रखा है। तो लगभग मेरे हिसाब से अभी जो वैकेंसी आई है 2022-23 में बोनस की परमानेंट वैकेंसी, तो अब मेरे ख्याल से जो अगली वैकेंसी आ सकती है वो लगभग 2026 तक, 2027 तक आप प्रयास कीजिए, शायद आपकी वैकेंसी यहाँ पे 100% आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो ये जानकारी थी UTB के बारे में। काफ़ी कुछ चीज़ें बात करने को है मेरे पास में, जो अपन आगे बात करेंगे फिर कभी। मेरा अभी यही था कि आपको जानकारी दे दूँ ताकि आप अपने डॉक्यूमेंट्स तैयार कर लो। डॉक्यूमेंट्स कुछ तैयार नहीं करना आपको, आपके पास में जो आपने नर्सिंग की है या आपने कोई डिप्लोमा किया है, कौन सा लैब टेक्नीशियन का, नर्सिंग का, डॉक्टर्स का, रेडियोग्राफर का, तो इनका डिग्री डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए। और आपके पास पंजीकरण जो आपके होते हैं नर्सिंग या पैरामेडिकल के जो पंजीकरण नंबर होते हैं वो आपके पास होना चाहिए। इसके अलावा आधार कार्ड नॉर्मल है, मूल निवासी नॉर्मल है, जाति प्रमाण पत्र नॉर्मल है, पुलिस वेरिफिकेशन आप करवा सकते हो ईजीली। ओके, जाति कोई सा भी आपका चल जाएगा, बस ये नॉर्मल आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं। मान लीजिए आपको मार्कशीट है तो मार्कशीट आपको चाहिए, सीधी सी बात है। जितनी भी मार्कशीट है, चाहे बैक की हो या विदाउट बैक की हो, वो भी यहाँ पर आपको चाहिए होगी। और तो बस ज़्यादा कुछ खास है नहीं, बस यही है, ठीक है। बाकी वैकेंसी आने दो, नोटिफिकेशन आने दो, डिटेल में अपन बात करेंगे इस वीडियो में। धन्यवाद, अभी के लिए इतना ही। टेक केयर दोस्तों।